हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Cyanophycean सेल का electron microscopic structure. Cyanophycean cell में आज जो एग्जाम्पल हम लेने जा रहे हैं वो है ऑसिलेटोरिया। ऑसिलेटोरिया एक नीली हरी शैवाल होती है और ये जो शैवाल है ऑसिलेटोरिएसी फैमिली को बिलोंग करती है। ऑसिलेटोरिएसी का मेन कैरेक्टर है कि इस फैमिली के सदस्यों में हेट्रोसिस्ट नाम की संरचना एब्सेंट होती है। तो ऑसिलेटोरिएसी का मेंबर है ऑसिलेटोरिया और इसमें हेट्रोसिस्ट एब्सेंट होता है। हेट्रोसिस्ट क्या होता है? हेट्रोसिस्ट एक ऑर्गेनेल होता है जो कि एक मतलब थैलस का स्ट्रक्चर होता है, ऑर्गेनेल नहीं बोलेंगे, थैलस का एक पार्ट होता है हेट्रोसिस्ट। एक सेल होती है बड़ी जिसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन किया जाता है जिसके अंदर। तो हेट्रोसिस्ट अगर एब्सेंट है तो उसके सदस्यों को ऑसिलेटोरिएसी में रखा जाता है। ऑसिलेटोरिया की बहुत सारी 105 स्पीशीज़ ज्ञात हैं। ये नीला हरा शैवाल है और फ्रेश वाटर में पाया जाता है। इसकी एक स्पीशीज़ है ऑसिलेटोरिया प्रोलिफिका जो कि रेड कलर देती है जिस झील में ये उगती है उसके पानी को, और ऑसिलेटोरिया फॉर्मोसा अगर है तो वहाँ पर पानी का कलर नीला हो जाता है। तो ये तो हम खैर डिटेल में बाद में पढ़ेंगे। आज का हमारा जो टॉपिक हमें कवर करना है वो electron microscopic structure prokaryotic cell. तो Cyanophycean सेल मतलब प्रोकैरियोटिक सेल होती है ये। प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल मैंने शुरू में आपको बता दिया था, आ, फिर भी आपको अगर ध्यान नहीं आ रहा हो तो प्रोकैरियोटिक सेल वो सेल होती है जिसमें स्पष्ट नाभिक नहीं पाया जाता है। ऑसिलेटोरिया की सेल को अगर हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में देखें तो उसमें हमें दो चीज़ें स्पष्ट नज़र आती हैं। बाहर का भाग कहलाता है क्रोमोप्लाज्म और अंदर का भाग कहलाता है सेंट्रोप्लाज्म। तो क्रोमोप्लाज्म में होते हैं पिगमेंट्स जो कि उसको कलर देते हैं नीला हरा, और सेंट्रोप्लाज्म में होता है न्यूक्लियो न्यूक्लियर से रिलेटेड, न्यूक्लियस से related nuclear material, chromatin granules जो कि प्राइमरी न्यूक्लियस बनाते हैं। तो बीच का भाग जिसमें कि यहाँ पर डायग्राम आप देखेंगे तो उसमें आपको न्यूक्लियोप्लाज्म लिखा हुआ है। तो अब हम आते हैं सीधे स्ट्रक्चर पर। ये ऑसिलेटोरिया की एक सेल है जिसको हमने एनलार्ज करके यहाँ पर बनाया है, दिखाने की कोशिश की है। ऑसिलेटोरिया एक ट्राइकोम के रूप में होता है, तंतु वाला शैवाल है और इसकी जो सेल है उसके बाहर म्यूजिलेस का आवरण पाया जाता है। तो बाहर होता है म्यूजिलेस का शीथ, म्यूजिलेजिनस शीथ बोलते हैं, उसके अंदर सेल वॉल होती है। ये जो Cyanophycean सेल है इसकी सेल वॉल डबल लेयर्ड होती है, दो परतों से मिलकर बनती है। बाहर की परत को कहते हैं आउटर लेयर, जो कि बनती है पैक्टिन से, और अंदर की लेयर कहलाती है इनर लेयर, जिसे जो सेलुलोज से बनती है। तो सेल वॉल हो गई डबल लेयर। तो सबसे बाहर क्या है, म्यूजिलेस का आवरण, उसके बाद आती है सेल वॉल, उसके बाद आती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन और उसके अंदर भरा होता है प्रोटोप्लाज्म। तो समझ में आया प्रोटोप्लाज्म के दो भाग, क्रोमोप्लाज्म और सेंट्रोप्लाज्म। तो जितने भी वर्णक होते हैं वो क्रोमोप्लाज्म में पाए जाते हैं और ब्लू ग्रीन एल्गी में जो वर्णक होते हैं वो है क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी और फाइकोबिलिन्स। फाइकोबिलिन्स में आते हैं फाइकोसाइनिन और फाइकोइरिथ्रिन। ये जो साइनिन है ये नीला रंग देता है और इरिथ्रिन जो है वो लाल रंग देता है और इनकी मात्रा अगर इक्वल हो जाए तो फिर शैवाल का कलर बैगनी हो जाता है। अब ये जो ऑसिलेटोरिया है इसमें Cyanophycean सेल में जो फूड होता है, जो रिजर्व फूड होता है वो होता है Cyanophycean स्टार्च के रूप में और ग्लाइकोप्रोटीन के रूप में पाया जाता है। तो ग्रीन शैवाल से डिफरेंट है और न्यूक्लियोप्लाज्म जो है वो डीएनए फाइब्रिल से बना होता है। तो अभी हम इसके अंदर स्ट्रक्चर के अंदर जाएं तो हमें यहाँ पर बहुत सारे ऑर्गेनेल्स दिखाई दे रहे हैं, कोशिकांग दिखाई दे रहे हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा यहाँ पर फोटोसिंथेटिक लैमिला हमने बनाए ग्रीन कलर से। फोटोसिंथेटिक लैमिला में फोटोसिंथेटिक वर्णक या पिगमेंट्स भरे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं। ऑसिलेटोरिया क्योंकि फ्रेश वाटर में पाया जाता है तो इसमें आप देखिए बड़े-बड़े आपको वैक्यूल्स नज़र आ रहे हैं, जिनको दो वैक्यूल दो प्रकार के यहाँ पर लेबल किया है डायग्राम में। एक होता है स्यूडो वैक्यूल्स और दूसरे होते हैं गैस वैक्यूल्स। इन दोनों का काम है जो फिलामेंट या ट्राइकोम है वो पानी में ऊपर और नीचे की तरफ गति करता है। तो ऊपर और नीचे गति कैसे करता है? जब प्रकाश की आ, कमी होती है तो तंतु जो है वो तैरकर ऊपर आ जाता है, तो वैक्यूल्स बहुत ज़्यादा बन जाते हैं और उसकी वजह से ये लाइट वेट हो जाता है। तो कुछ स्पीशीज़ प्लैंकटॉनिक होती हैं, मतलब तैरने वाली होती हैं, उनमें स्यूडो वैक्यूल्स की संख्या ज़्यादा होती है और ये जो गैसेस हैं वो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के परिणाम स्वरूप बनती हैं और उसमें स्टोर हो जाती हैं। तो ये गैसेस के कारण लाइट वेट होकर ये फिलामेंट सरफेस पर आ जाते हैं। जब प्रकाश बहुत कम होता है, मंद प्रकाश होता है, लाइट कम होती है, डिम लाइट होती है और इनको प्रकाश संश्लेषण के लिए लाइट की आवश्यकता पड़ती है, तो ये ट्राइकोम्स ऊपर की तरफ सरफेस पर दिखाई देने लगते हैं। जैसे ही प्रकाश तेज होता है दिन के समय और इनको लाइट नहीं चाहिए, तब क्या होता है, ये वैक्यूल्स फूट जाते हैं और बर्स्ट होने से इसका जो वेट है वो बढ़ता है, ट्राइकोम का हैवी वेट होता है ये हो जाता है और फिर नीचे चला जाता है। तो इस प्रकार से ट्राइकोम की पानी में गति होती रहती है। ये जो ऑसिलेटोरिया है उसमें कुछ फिलामेंट्स पर एक टोपी के समान रचना होती है जिसको कैलिप्ट्रा बोलते हैं और बीच-बीच में सेपरेशन डिस्क भी पाई जाती हैं। आप, आपका जो आज का होमवर्क होगा वो ऑसिलेटोरिया को निकाल कर उसकी एक रीडिंग लगाइए बुक में, तो आपको उसका जनरल डायग्राम और आपको उसके बारे में थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा। ये जो सेल है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर, इसमें आपको डेवलपिंग सेप्टा दिखाई दे रहे हैं, ऊपर की तरफ भी और नीचे की तरफ भी। कहीं-कहीं देखिए आपको ग्रेन्यूल्स नज़र आते हैं जिनको हमने लेबल किया है, लेबल किया है अल्फ़ा ग्रेन्यूल्स, बीटा ग्रेन्यूल्स के रूप में। कुछ सिलेंड्रिकल बॉडीज़ नज़र आ रही हैं। उसके अलावा इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है पॉलीहेड्रल बॉडीज़, जो कि आपको बेंजीन रिंग की तरह नज़र आ रही है। स्ट्रक्चरल ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं और ये जो सेल है ये होती है चौकोर, क्योंकि चौकोर चौकोर सेल्स इसमें ऑसिलेटोरिया में पाई जाती हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है, इस पर आता है फुल क्वेश्चन कि इसका Cyanophycean सेल का या किसी प्रोकैरियोटिक सेल का electron microscopic diagram, label diagram बनाना होता है। इसका नीचे यहाँ पर क्लासिफिकेशन जो लिखा है उसमें देखिए कि ये क्लास साइनोफाइसी को बिलोंग करती है और ऑर्डर इसका नॉस्टोकेल्स है, फैमिली ऑसिलेटोरिएसी है और यहाँ पर हमने स्पीशीज़ जो ली है वो है फॉर्मोसा। तो ये डायग्राम आपको अच्छे से बनाकर सीखना है। ऑसिलेटोरिया में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है और इसमें पूरे जीवन में इसके कोई भी फ्लैजिला जैसी संरचना या चलने वाले जो गैमेट्स होते हैं वो लाइफ साइकिल में नहीं बनते। तो ये इसकी खासियत है, इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है, इसको आपको ध्यान रखना है। और प्रोकैरियोटिक सेल का डायग्राम इंपॉर्टेंट है। दोनों में डिफरेंस क्या है यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक, वो आपको अच्छे से आना चाहिए। और इसके अलावा आपको ग्रोथ जो होती है ऑसिलेटोरिया में वो ध्यान दें तो इंटरकैलरी होती है, मतलब बीच-बीच में नई सेल्स बनती हैं। और ये जो ऑसिलेटोरिया है उसमें कुछ प्रकार की गति होती है जिस पर क्वेश्चन आता है। तो एक तो होती है क्रीपिंग मूवमेंट, एक होता है ऑसिलेटोरियन मूवमेंट। ऑसिलेटोरियन मूवमेंट मतलब दोलन गति बोलते हैं, जैसे घड़ी का पेंडुलम हिलता है दाएँ बाएँ, उसी तरह से ऑसिलेटोरियन मूवमेंट होता है इसके ट्राइकोम में। और उसका जो अलग, उसका जो रीज़न है वो अलग-अलग साइंटिस्ट ने अलग-अलग बताया है। कुछ कहते हैं कि ऑसिलेटोरिया में कुछ सीलिया पाए जाते हैं पर वो अदृश्य होते हैं। हालाँकि फैमिली का कैरेक्टर कह रहा है कि क्लास का कैरेक्टर कह रहा है कि इसमें चलने वाली रचनाएँ नहीं पाई जाती हैं। कुछ साइंटिस्ट का मत है कि इसके सरफेस पर म्यूजिलेस में जो आवरण है उसके कारण गति होती है। कुछ साइंटिस्ट का मानना है कि रिथमिक कॉन्ट्रैक्शन वेव्स जो कि चलती हैं अंदर ट्राइकोम में ऊपर से नीचे की तरफ, उसके कारण गति होती है। और कुछ साइंटिस्ट का, एल्गोलॉजिस्ट का मानना है कि ऑस्मोटिक प्रेशर जो है सेल्स का, उसके कारण इसमें गति होती है। तो जो इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि यहाँ पर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस आपको नज़र नहीं आ रहा है और वैक्यूल्स की उपस्थिति से इसमें गति होती है। और ये ब्लू ग्रीन शैवाल है तो ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन करती है। चावल के खेतों में इसको डाला जाता है, स्पेशली डाला जाता है ताकि वो नाइट्रोजन की कमी को दूर कर सके। और इसकी अलग-अलग स्पीशीज़ अलग-अलग कलर्स देने के लिए वाटर बॉडी को रिस्पॉन्सिबल हैं। फ्रेश वाटर में ही ये उगता है। तो मैं समझती हूँ ऑसिलेटोरिया पर अगर क्वेश्चन आता है तो अब आप बहुत अच्छे से इसको कर लेंगे। और जो रिप्रोडक्शन है वो केवल वेजिटेटिव होता है इसमें, और वो होता है विखंडन या फ्रेगमेंटेशन के कारण। और दूसरा जो तरीका है वो है हॉर्मोगोनियम के निर्माण द्वारा। तो ऑसिलेटोरिया जो है उसकी उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। तो कभी वाइवा में पूछ लिया जाए कि ब्लू ग्रीन एल्गी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस प्रकार से होता है, तो आपको बताना आना चाहिए कि इसमें लैंगिक जनन की अभाव होता है, नहीं होता है। पर ये इम्पॉर्टेंट ग्रुप है साइनोफाइटा, और इसको अच्छे से तैयार करना है विथ डायग्राम। डायग्राम को बहुत प्रैक्टिस करिए, क्योंकि कभी कई बार खाली डायग्राम पर क्वेश्चन आता है कि draw the electron microscopic diagram of cyanophycean cell. तो मैं समझती हूँ समझ में आ गया होगा, फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.